नमस्ते दोस्तों, मैं Dr. Vipul Kumar आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे होली में होने वाले तकलीफ़ों के बारे में। जी हाँ, होली आ रही है, रंगों का त्यौहार है, खुशियों का त्यौहार त्यौहार है और खुशी-खुशी हम लोग इस त्यौहार को मनाते हैं, एक दूसरे से मिलते हैं, एक दूसरे को रंगते हैं और खुशियाँ मनाते हैं। लेकिन कई बार इन्हीं रंगों के त्यौहार को मनाते मनाते कुछ तकलीफ़ें आम तौर पे हमें लोगों के अंदर देखने को मिलती है। आज हम देखेंगे इन्हीं तकलीफ़ों के बारे में कि क्या-क्या तकलीफ़ें हो सकती है और कौन-कौन सी homeopathic दवाइयाँ ऐसे में काम आती हैं। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो होली का त्यौहार जब भी हम मनाते हैं तो एक दूसरे को रंग लगाते हैं, तो ज़्यादातर जो रंग हमें आ रहे हैं, मिल रहे हैं आजकल मार्केट में, वो सब सिंथेटिक रंग है जिसमें स्ट्रॉन्ग केमिकल्स होते हैं। कई बार हम जाते हैं, हम खुद तो खरीदते हैं ऑर्गेनिक कलर, पर पता नहीं जो दुकानदार हमें दे रहा है उसमें सही में कितना ही ऑर्गेनिक कलर है ये भी हमें पता नहीं, और हम तो सामने वाले को लगा रहे हैं कलर, सामने वाला हमें कौन सा कलर लगा रहा है ये भी हमें पता नहीं। तो ऐसे में कई बार स्ट्रॉन्ग केमिकल वाले कलर यूज़ हो जाते हैं और फिर इनसे बहुत सी तकलीफ़ें हमें देखने को मिलती हैं। तो इनसे बचने के लिए हम बहुत सी homeopathic दवाइयों का इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले तो जब भी कलर खेलने निकलते हैं तो पुराना नुस्खा मुझे याद है कि बहुत सारा पैराशूट या नारियल का तेल बहुत सारा अंग पे लगा के जाते थे, जिससे वो कलर की परत नहीं जमती, ऐसा सोचा करते थे। तो आप वो भी कर सकते हैं, लेकिन साथ में एक और homeopathic दवा है कैलेंडुला लोशन करके। ये कैलेंडुला लोशन आपको कोई भी नज़दीकी homeopathic मेडिकल स्टोर पे मिल जाएंगी। आपको कैलेंडुला लोशन पूरे शरीर पे लगाना है, भले ही आप नारियल तेल के साथ ही लगाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो पहले नारियल तेल लगा लीजिए और उसके ऊपर कैलेंडुला लोशन लगाइए। ध्यान रखिएगा लोशन कम प्रमाण में नहीं लगाना है, अच्छा खासा लोशन पूरे शरीर पे लगा के जाना है। तो कैलेंडुला लोशन ये एंटीसेप्टिक लोशन होता है और इससे जो है स्किन की जो तकलीफ़ है वो कम हो जाती है। सिर्फ रंग खेलने के पहले ही नहीं, लेकिन रंग खेलने के बाद में भी अगर स्किन में कोई तकलीफ़ होती है तो कैलेंडुला लोशन हम यूज़ कर सकते हैं। स्किन अगर रफ हो गई है, ड्राई हो गई है, इचिंग हो रही है, बर्निंग हो रही है, तो इस तरह की कोई भी तकलीफ़ अगर स्किन के अंदर हो रही है तो हम रंग खेलने के बाद में भी कैलेंडुला लोशन यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं प्रॉपर homeopathic medicines की जो हम यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं स्किन की, क्योंकि सबसे ज़्यादा हमें जो होली में तकलीफ़ें देखने को मिलती है वो स्किन से रिलेटेड ही देखने को मिलती है। आ, स्किन में कई बार रेडनेस, रैशेस और जलन हमें देखने को मिलती है। ऐसी अगर कंडीशन हमें कलर खेलने के बाद में देखने को मिलती है होली के तुरंत बाद में, तो हमें लेना है रस्टॉक्स थर्टी। रस्टॉक्स थर्टी की दो दो बूंदें हमें ज़ुबान पे सुबह दोपहर शाम लेना है। तीन चार दिन तक अगर ये दवा लेंगे तो स्किन की जो जलन है, जो रेडनेस है और जो स्वेलिंग है, जो एलर्जी टाइप कंडीशंस होती है स्किन की, वो अच्छी तरह से कवर हो जाती है। कई लोगों की स्किन जो होती है वो थोड़ी सी अनहेल्दी होती है, तो कई बार हमें देखने को मिलता है कि स्वेलिंग कम नहीं होती है, या कई बार हम देखते हैं कि एक दो दिन बाद वहाँ पे हमें पस जैसा फॉर्मेशन स्किन के कई कई जगहों पे, हिस्सों पे देखने को मिलता है। अनहेल्दी स्किन, डर्टी स्किन और पस फॉर्मेशन अगर स्किन के अंदर हमें टेंडेंसी देखने को मिल रही है तो हम ऐसे लोगों के अंदर दे सकते हैं सिलिशिया थर्टी। सिलिशिया थर्टी के भी हमें दो दो बूंद देना है, ये छः सात दिन तक के हमें देना पड़ेगा, तब तक तब जाकर स्किन जो है वो पूरी तरह से अच्छी होंगी और जो डर्टीनेस है या जो अनहेल्दी कंडीशन है स्किन की वो पूरी तरह से हील हो जाएगी। कई लोगों को एलर्जी की तकलीफ़ होती है और ऐसे में कलर खेलने के बाद में कई बार चट्टे उभर के आते हैं, जैसे हम पिस्ती की तकलीफ़ कहते हैं, उस तरह की तकलीफ़ एक दो दिन बाद कलर खेलने के बाद कई लोगों के अंदर हमें देखने को मिलती है। ऐसे लोगों के लिए हम यूज़ कर सकते हैं Urtica urens Q mother tincture form में ये हमें लेना है, बीस बीस बूंद सुबह शाम आधा कप पानी में कंटिन्यूसली आठ दस दिन तक अगर लेंगे तो जो पिस्ती की तकलीफ़ है, जो स्किन रैश हमें देखने को मिलती है, स्किन उभर के आ जाती है, यहाँ पे एक पिक्चर लगा देता हूँ, तो इस तरह की जब भी तकलीफ़ हमें देखने को मिलती है, चाहे होली से हो या होली से रिलेटेड ना हो, कभी भी अगर हमें देखने को मिलती है तो अर्टिका यूरेंस बहुत अच्छी दवा है, हमें मदर टिंचर फॉर्म में देना है, बीस बीस बूंद सुबह शाम इस दवा के लेना है। तो ये हो गया स्किन के ऊपर जो होली के अंदर तकलीफ़ें देखने को मिलती है उसके बारे में। लेकिन स्किन के अलावा भी हमें होली के अंदर दूसरी तकलीफ़ें देखने को मिलती है। देखिए, होता यह है कि कई बार हम बाहर खेलने जाते हैं होली और पूरे शरीर को गीला कर देते हैं। अब ये मार्च का महीना है तो धूप तपना शुरू ही होती है, धूप बहुत तेज़ होती है और ऐसे में गीले शरीर से हम पूरे शहर में घूमते हैं, तो ऐसे में कई तकलीफ़ें हमें देखने को मिलती है। कई बार इस तरह घूमने से हमें सिर दर्द की तकलीफ़ देखने को मिलती है, तो ऐसे में हम ग्लोनाइन थर्टी ये दवा दे सकते हैं। साथ ही साथ इसी तरह घूमने फिरने से और फिर खाने पीने में बहुत ज़्यादा खाना खाने में आ जाता है और फिर डाइजेशन की तकलीफ़ कई लोगों को शुरू हो जाती है, तो ऐसे लोगों के हम अंदर हम दे सकते हैं एंटीम क्रूड थर्टी। एंटीम क्रूड थर्टी की दो दो बूंदें हमें ज़ुबान पे सुबह दोपहर शाम डालना है। एक दो दिन में जो पेट की जो गड़बड़ी की तकलीफ़ हमें देखने को मिल रही थी वो ठीक हो जाती है। अगर किसी को फूड पॉइजनिंग हो जाता है, मीठा बहुत देते हैं तो फूड पॉइजनिंग की तकलीफ़ हमें देखने को मिलती है, जिसमें डायरिया बहुत ज़्यादा पेशेंट को हो जाता है और पेशेंट बहुत थक जाता है, कमज़ोर हो जाता है, हलने की भी ताकत पेशेंट की नहीं रहती है, तो ऐसे लोगों के अंदर हम दे सकते हैं आर्सेनिक थर्टी। आर्सेनिक थर्टी की भी दो दो बूंद हमें सुबह दोपहर शाम पेशेंट के ज़ुबान पर डायरेक्टली डालना है। और लास्टली कई लोग ऐसे होते हैं जिनको फूड पॉइजनिंग से तो रिकवरी हो जाती है, लेकिन जी मचलने की जो तकलीफ़ है, उल्टी जैसा जो लगता है, वो सेंसेशन नहीं जाता है, तो ऐसे लोगों के लिए हमें देना चाहिए इपिकैक थर्टी। इपिकैक थर्टी के भी दो दो बूंद हमें ज़ुबान पे डायरेक्टली पेशेंट के डालना है। तो ये थी कुछ दवाइयाँ जो आमतौर पे होली के तकलीफ़ों में हम यूज़ करते हैं। एक और लास्टली जाते जाते बताऊंगा, कई लोगों को हैंगओवर की तकलीफ़ होती है, क्योंकि कई लोग हैं जो भांग लेते हैं या आ, होली है बोलकर थोड़ा हाई हो जाते हैं। तो हैंगओवर की तकलीफ़ के लिए हमें नक्स वोमिका थर्टी ये दवा कंटिन्यूसली हर दो दो घंटे में पेशेंट को देनी है, तो पेशेंट चार पाँच घंटे में इस तकलीफ़ से उभर के आ जाएगा। तो Aasha karta hu ये सभी दवाइयाँ आपको समझ में आई होंगी। जो लक्षण मैंने बताया वो लक्षणों को ध्यान में रखकर ही इन दवाओं को पेशेंट को दीजिए। और आज होली के दिन आपने समय निकाल कर ये video देखा, इसलिए आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया। और Aasha karta hu आपको ये जानकारी पसंद आई होंगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा आपके WhatsApp और दूसरे ग्रुप्स में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इन दवाइयों के बारे में पता चल सके और वो खुद का treatment घर पे ही खुद कर सके। तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग से नॉलेजेबल होम्योपैथी से रिलेटेड video के लिए मुझसे जुड़े रहिए। ऐसे ही वीडियोस होम्योपैथी से या जनरल हेल्थ से रिलेटेड मैं लाता रहता हूँ। आपने अगर कोई दवा यूज़ की है और आपको उसका फ़ायदा हुआ है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए आप सभी से इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय। होली खेलिए, Happy Holi और खुशियाँ बांटिए, ज़िंदगी में प्यार बांटिए।